Hello guys, welcome to my channel letscrackjudiciary. So guys, आज की वीडियो में हम करेंगे सेक्शन 21 और 21 ए। इससे पहले सेक्शन 1 से लेके 20 मैंने कवर करवाए हैं। डिस्क्रिप्शन में जाके आप सारी वीडियोस चेक कर सकते हैं, लिंक प्रोवाइड मैं कर दूंगी। सेक्शन 21 बात करता है ऑब्जेक्शंस टू जुरिस्डिक्शन की। क्या कहता है देखिए, ऑब्जेक्शंस टू जुरिस्डिक्शन यानी कि किसी भी जुरिस्डिक्शन की ऑब्जेक्शन। लेकिन मैं इसका आपको ब्रॉडली मीनिंग बताती हूँ। मान लो कोई सूट इंस्टीट्यूट होता है रॉन्ग प्लेस पे, रॉन्ग कोर्ट में, तो उसके पास उसके बाद क्या रेमेडी है आपके पास या कोर्ट के पास क्या पावर है। ब्रॉडली समझिएगा, मेंस का क्वेश्चन आ जाता है, ऐसे पूछ लेते हैं कि सूट इंस्टीट्यूट हो गया गलत जगह पे, तो कोर्ट की पावर क्या है और आप क्या कर सकते हैं। तो कोर्ट की पावर तो ये है कि वो, अ, रिटर्न कर दे ऑर्डर 7 रूल 10 में और रिजेक्ट कर दे ऑर्डर 7 रूल 11 में। ये मैं ऑर्डर 7 बताऊंगी तब दोबारा इस क्वेश्चन को उठा, उठाऊंगी, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं और आप क्या कर सकते हैं, जुरिस्डिक्शन के रिगार्डिंग एपिलेट या रिविजनल कोर्ट में जाके ऑब्जेक्शंस उठा सकते हैं। तो यही डील करता है सेक्शन 21। हर सेक्शन का मैं दोबारा रिपीट करूंगी, लॉजिक समझिएगा क्यों ये, अ, सेक्शन है, इसका क्या महत्व है, लॉजिक है। इससे आप मेंस के क्वेश्चन और कुछ हद तक prelims के क्वेश्चन भी सॉल्व कर पाएंगे। हमेशा लॉ को समझिएगा, रटिएगा मत, नहीं तो प्रीलिम तो जैसे तैसे रट के आप कर भी लें, मेंस नहीं निकलेगा और इंटरव्यू तो भूल ही जाइए, ठीक है। तो अब आपको समझ में आया सेक्शन 21 क्यों है कि भैया गलत जगह पे सूट इंस्टीट्यूट हो गया है और अब मैं क्या करूं, एपिलेट या रिविजनल कोर्ट में जाऊं। तीन तरह की ऑब्जेक्शंस उठेगी जुरिस्डिक्शन के रिगार्डिंग, टेरिटोरियल, पेक्यूनरी और एग्जीक्यूशन की। तो आप 21 के फर्स्ट सबसेक्शन में लिखिएगा टेरिटोरियल, प्लेस ऑफ सुइंग लिखा हुआ है, आप लिख लीजिएगा उसको अंडर, अ, मार्क, मार्कर से मार्क करके लिखिएगा ब्रैकेट में टेरिटोरियल। पहली ही लाइन है no objection as to the place of suing, यानी कि टेरिटोरियल है, ठीक है। 16 में हम पढ़ के आए हैं सेक्शन 16 में। कौन सी कोर्ट में आप जा रहे हो, एपिलेट और रिविजनल कोर्ट में, ठीक है। और कौन कौन सी कंडीशन है ये मैं बेरक का ही बता रही हूँ, बस समराइज करवाया है मैंने नोट्स में, बाकी आप बेरक पढ़ेंगे आपको ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो कंडीशन क्या क्या है, इन कोर्ट में आप चले गए, भाई गलत जगह पे सूट इंस्टीट्यूट हुआ है और जस्टिस का फेलियर होता है, तो प्लीज़ आप मेरा ये सूट को, अ, जो मैं ऑब्जेक्शन उठाता हूँ इसे लीजिए। लेकिन कोर्ट कहेगा कि क्या आप ये तीनों सेट-, अ, जो कंडीशंस हैं इन्हें सेटिस्फाई करते हैं, तो वो पूछे। मैं एक कहानी की तरह बता रही हूँ, ध्यान रखिएगा।
जिससे आपको समझ में आए। ये बेयर एक्ट में कैसे लिखा है मैं आपको पढ़ देती हूँ। No objection as to the place of suing shall be allowed by any appellate और रिविजनल कोर्ट अनलेस, नेगेटिव में दे रखा है कि उठाना नहीं है कोई ऑब्जेक्शन अनलेस सच ऑब्जेक्शन, यानी कि ये तीनों कंडीशन जब तक सेटिस्फाई ना हो तब तक ऑब्जेक्शन नहीं आएगा। तो मैंने आपको जो स्टोरी बताई उसमें आगे कोर्ट कहेगा कि भाई आप तीनों कंडीशन को फुलफिल करते हैं, तो वो पर्सन कहेगा हाँ, तो कौन कौन सी प्रूव लाइए या फिर बताइए हमें। तो वो कहेगा अ, अच्छा, एक ट्वेंटी फर्स्ट के फर्स्ट में, सेकंड में भी इवन फर्स्ट इंस्टेंस लिखा हुआ है, court of first instance. Court of first instance का मतलब होता है ट्रायल कोर्ट, ठीक है। आप मार्कर से मार्क करके कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस को लिखिएगा ट्रायल कोर्ट, ठीक है। तो पता होना चाहिए, प्रीलिम में मान लो क्वेश्चन आ जाए तो आपको पता हो कि कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस क्या होता है, ट्रायल कोर्ट। तो कंडीशन वो पर्सन फुलफिल कर रहा है, ट्रायल कोर्ट में ऑब्जेक्शन पहले उठी थी तो कहेगा हाँ। सेकंड में जो सेटलमेंट हुआ था इश्यूज का, यानी कि ट्रायल की स्टेज स्टार्ट नहीं हुई थी उससे पहले उठी थी, वो कहेगा हाँ। क्या जस्टिस फेलियर हो रहा है? हाँ। तीनों कंडीशन एंड वर्ड यूज हुआ है बेयर एक्ट में, तो इसका मतलब तीनों कंडीशन साथ साथ चलेंगी, सबसिस्ट करेंगी। और होता तो एक भी हो सकती थी, दूसरी भी या तीसरी भी। एंड हुआ है तो तीनों की तीनों आप बताएँगे कोर्ट में तीनों, तो वो कोर्ट जो है एपिलेट और रिविजनल वाला वो ले लेगा। कोर्ट तीनों में एपिलेट रिविजनल कोर्ट ही रहेंगी, ठीक है। सेकंड में देखिए, no objection as to the competency of a court with reference to the pecuniary limits. पहले में मैंने क्या लिखवाया था, टेरिटोरियल, और सेकंड में क्या है, पेक्यूनरी। पेक्यूनरी कहाँ पढ़ के आए हैं, सेक्शन 15 में। तो यहाँ पे पेक्यूनरी लिमिट्स की बात करता है। आप कौन सी ऑब्जेक्शन उठा रहे हो? आ, मैं एग्जांपल देती हूँ। ए गया कोर्ट के पास, एपिलेट और रिविजनल कोर्ट के पास ए गया और बोला हाँ जी, आ, कोर्ट में जैसे जाता है वो तो बताएगा कि हाँ जी, आ, ये जो जुरिस्डिक्शन है जिसमें ये सूट हुआ है इंस्टीट्यूट, ये गलत है, पेक्यूनरी लिमिट्स को एक्सीड करता है। यहाँ की कोर्ट की 10,000 की थी और 11,000 का सूट जो है उसमें जा रखा है। ये मतलब है सेकंड का, ठीक है। और पहले का क्या था, प्लेस, कि दिल्ली चला गया और कहा कि ये इसमें नहीं आना था, ये मुंबई होना था, तो वो वाला केस वहाँ है। और यहाँ है पेक्यूनरी लिमिट्स 15 से।
सेक्शन पंद्रह भी आप लिख सकते हैं कोरिलेट करने के लिए लोवेस्ट ग्रेड, ठीक है, हमने पढ़ के आए हैं। तो यहाँ कहेगा कि देखिए ग्यारह हज़ार का हो गया सूट इंस्टीट्यूट और दस हज़ार का होना था। कहाँ गया था? एपिलेट और रिविजनल कोर्ट के पास। अब फिर से वही पूछते हैं वो क्वेश्चन उस पर्सन से कि हाँ भाई कंडीशन फुलफिल होती हैं, तो वो कंडीशन कहेगा हाँ जी फुलफिल होती हैं, सेम। दोबारा रिपीट नहीं करूंगी क्योंकि अभी मैंने आपको तीनों कंडीशन बताई, सबसिस्ट करेंगी। क्लियर? उसके बाद आ गया एग्जीक्यूशन कोर्ट। कौन सी ऑब्जेक्शन उठेगी, मतलब कि भाई जो एग्जीक्यूशन हुई है, कर रहा है कोर्ट, वो गलत है, वो वहां पे एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए था रिगार्डिंग प्रॉपर्टी सूट। ठीक है, जो सूट है, एग्जाम्पल ले रही हूं मैं प्रॉपर्टी का कि गया कि हाँ जी यहाँ पे एग्जीक्यूशन नहीं होना चाहिए था। एक पर्सन जाता है आ, वही सेम कोर्ट अपीलेट और रिविजनल क्या कोर्ट की ये जो सूट है ये डिसाइड हो गया है, डिक्री आ गई है, अब एग्जीक्यूटिंग कोर्ट ये नहीं था दूसरा है, तो ये ऑब्जेक्शन यहाँ पे उठाएगा। कंडीशन थोड़ा चेंज है, चेंज नहीं आ, दो हैं, यहाँ पे थी तीन, यहाँ पे दो हैं। अब आप ऑब्वियसली मानिए दो क्यों होंगी, सेटलमेंट ऑफ इश्यूज वाली एग्जीक्यूशन में कैसे हो सकती है, वो तो होगी नहीं क्योंकि वो तो ट्रायल स्टेज होती है और एग्जीक्यूशन में थोड़ी ना ट्रायल स्टेज आएगी, तो वहां पे तो इश्यूज का भी सेटलमेंट नहीं होता, वहां पे तो केवल एक डिक्री आई उसका एग्जीक्यूशन होता है। ऑर्डर इक्कीस में हम आगे बढ़ेंगे, तो यहाँ पे आप ये वाली माइनस कर दीजिए और कोर्ट ट्रायल कोर्ट की जगह लिखिए एग्जीक्यूटिंग कोर्ट में सबसे पहले गई हो और फेलियर ऑफ जस्टिस होता हो, अर्लीएस्ट पॉसिबल अपॉर्चुनिटी में वो गई हो। तो ये हमारा हो गया सेक्शन 21। आई होप मेरे एग्जाम्पल से आपको समझ में आया होगा। हर सेक्शन को समझ के कीजिएगा, आपको तभी लॉ समझ में आएगा। रट के प्रीलिम पास हो जाता है, क्लियर हो जाता है, मेंस नहीं होता है। ठीक है, उसके बाद आप इसमें केस लिख सकते हैं Hira Lal versus Kalinath 1962 supreme court, और उस केस में केवल इन तीनों कंडीशन को डिस्क्राइब किया गया था कि ये तीनों कंडीशन सबसिस्ट होंगी, इकट्ठी लगेंगी। तो दोबारा रिपीट कर देती हूँ केस का नाम, Hira Lal versus Kalinath 1962 supreme court. ठीक है, आई होप समझ में आया होगा आपको। सेक्शन 21 ए ये ऐड हुआ 1976 में और इसका मैं मेंस क्वेश्चन सा ही ले, ले रही हूँ, अगर आ जाता है डिस्कस करना तो आप इतना लिख, लिख सकते हैं 10 से 15 नंबर में। ठीक है, क्या कहता है देखिए 21 A, bar on suit to set aside decree on objection as to place of suing. अब प्लेस ऑफ सुइंग, केवल प्लेस ऑफ सुइंग की, टेरिटोरियल की बात करता है, यानी कि आप लिख लीजिए इसके साथ में बेयर एक्ट में 21 का 1, टेरिटोरियल 21 का 1 पढ़ के आए हैं, अ, 2 और 3 पे नहीं लगेगा, ये 21 1 पे लगेगा क्योंकि प्लेस ऑफ सुइंग की बात कर रहा है। मान लो एग्जाम्पल लेते हैं, फिर समझ में आएगा कि एक चला गया कोर्ट में और ऑब्जेक्शन उठाया उसने regarding place of suing under 21 का सबसेक्शन फर्स्ट, ठीक है। अब उस ऑब्जेक्शन को आप सेट असाइड करने के लिए सूट नहीं डाल सकते हैं, इसमें ये कहता है। बार किस पे है? ऑन सूट, किस सूट पे? To set aside decree on objection as to place of suing. देखिए अंदर इसमें बेयर एक्ट में, अ, सेक्शन क्या बोलता है, देखो, नो सूट शैल लाई, कोई सूट नहीं आप डाल सकते, challenging the validity of a decree passed in a former suit between the same parties और between the parties under whom they or any of them claim, litigating under the same title on any ground based on an objection as to the place of suing. समझ में आया आपको? आप किस पे बार है, किस सूट पे बार है कि जो ऑब्जेक्शन है उठाया है प्लेस ऑफ सुइंग पे कि यहाँ नहीं वहाँ होना चाहिए था, उसको सेट असाइड करने के लिए आप सूट नहीं डाल सकते। उस पे डिक्री जो आई है ऑब्जेक्शन पे, उसको सेट असाइड करने के लिए आप सूट नहीं डाल सकते। ऐसे तो फिर केस चलते ही रहेंगे। एक बार दोबारा मैं बताती हूँ आपको, थोड़ा सा ये पार्ट पढ़ते हैं। It is declaration of fact that lack of territorial jurisdiction. I told you कि place of suing के आगे हमने टेरिटोरियल लिखा था, तो वही बात कर रहा है कि declaration of fact that lack of territorial jurisdiction can't be made a ground. ठीक है कि टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन वहां पे नहीं है, उसकी कमी है, लैक है, तो वो सेटिंग असाइड करवाने के लिए डिक्री को नहीं ग्राउंड हो सकता है passed in a suit by instituting another suit. This provision has been added by amendment in 1976 to set rest the conflict with opinion between High Court on the point whether a fresh suit can be instituted to set aside a decree passed with lack of territorial jurisdiction.
ठीक है, मान लो दो सूट पेंडिंग हैं, एक उनमें से डिक्री आ गई और दूसरा पेंडिंग है, दूसरा जो सूट है वो क्या है, पेंडिंग है। Then in another pending suit objection can't be raised. अब वो पेंडिंग चल रहा है, उसमें आप ऑब्जेक्शन नहीं डालेंगे, कांट बी रेज दैट कि भाई अर्लियर वाले जो पहला जो डिसाइड हुआ है जिसमें डिक्री आई है उसकी जुरिस्डिक्शन ही नहीं थी, आप नहीं कर सकते। Therefore decree shall set aside, consequently the present suit shall continue. Res judicata, earlier decree will apply on present suit if elements of, तो वहां पे रेस जुडिकाटा लग सकता है जो सेक्शन 11 के फुलफिल करेंगे। ठीक है, समझ में आया आपको कि आप उस सूट पे बार है जो सूट आप डालते हो किस ऑब्जेक्शन पे, प्लेस ऑफ सुइंग यानी कि टेरिटोरियल पे जब आप ऑब्जेक्शन डालते हो तो उसे सेट असाइड डिक्री करने के लिए, सेट असाइड करने के लिए आप सूट नहीं डाल सकते। नो सूट शैल लाई, कोई सूट जो है वो नहीं आप डाल पाएंगे, ऐसे तो फिर केस चलते ही रहेंगे। इसमें केस लिख लीजिएगा, सुभाष महादेवरा हबीब वर्सेस नमासा अंबारा धर्मदास। सुभाष महादेवारा हबीब वर्सेस नमासा अंबासा धर्मदास 2007। Section 21 already cover situation of appeal and revision and purpose of adding. मैंने बताया 21 में अपीलेट और रिविजनल कोर्ट का आ, काम आता है तो वो ऑलरेडी कवर कर रहा है। Purpose of adding section 21 in 1972, 76 sorry, was to disallow any setting aside of decree based by court not having jurisdiction, territorial or pecuniary in a collateral suit filed by either of the parties. The word place of suing cover 15 से 20, ठीक है ना, 15 से 20 में ही आते हैं सारे ये जो टेरिटोरियल हैं। And section 15 deals with pecuniary jurisdiction and hence place of suing include both. ठीक है, यानी कि क्या कह रहा है, प्लेस ऑफ सुइंग में वैसे टेरिटोरियल आएगा, लेकिन ये जो सेक्शन है इस केस में क्या खास बात हुई कि इन्होंने पेक्यूनरी को भी सेक्शन 15 को भी इंक्लूड कर लिया। वैसे इसमें लिखा नहीं है, लेकिन जब ये जजमेंट आई तो इन्होंने प्लेस ऑफ सुइंग यानी कि टेरिटोरियल और पेक्यूनरी लिखा नहीं है, पेक्यूनरी ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको अभी बताया था इक्कीस ए, इक्कीस का एक कवर होता है, दो नहीं। पेक्यूनरी हम वहीं पे पढ़ के आए हैं ऑब्जेक्शन, तो 21 एक कवर होता है और दो नहीं कवर होता।
लेकिन ये केस आया 2007 में, इसने कहा प्लेस ऑफ सुइंग कवर 15 से 20 और पेक्यूनरी भी 15 भी इंक्लूड कर देगा, तो वो दोनों चीजें जो हैं इंक्लूड हो जाएंगी 21 ए में। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा 21 ए। मैं दोबारा बता देती हूँ, कंफ्यूज मत होना। क्या कहता है देखो, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन की अगर लैक है, वहां पे कमी है जुरिस्डिक्शन की। मान लो एग्जांपल से समझते हैं, दिल्ली है, दिल्ली में केस इंस्टीट्यूट होना था, हो गया मुंबई में, ठीक है, लैक हो गई टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन। अब मुंबई में हो गया, अब क्या है कि वो ग्राउंड नहीं बनेगा जो सूट में, यानी कि मुंबई से एक डिक्री पास हो गई, ठीक है, अब आप उस पे दोबारा से सूट इंस्टीट्यूट नहीं कर सकते। मुंबई से हो गई डिक्री, अब आप होना कहां था, दिल्ली में, अब आप मुंबई की जो डिक्री हुई है उस पे ये कह के सूट दायर नहीं कर सकते, इंस्टीट्यूट नहीं कर सकते कि अरे वहां तो होना ही नहीं था, दिल्ली में होना था। तो वहां पे ये सेक्शन कहता है कि बार हो जाएगा उस सूट पे to set aside decree on objection as to place of suing. समझ में आ गया? ठीक है, एक बार लास्ट बार और समझिएगा। It is a declaration of fact that lack of territorial jurisdiction can't be made a ground for setting aside decree passed in a suit by instituting another suit. क्योंकि देखो 21 में तो हमने ऑब्जेक्शंस पढ़ ही लिए, आप जुरिस्डिक्शन के रिगार्डिंग ऑब्जेक्शन उठाते हैं, आपने उठाई, मान लो रिजेक्ट हो गई, तब आप ये नहीं कि आपने सूट डाल दिया एक और कि अब ये तो गलत जगह पे चल रहा है, नहीं, आप नहीं कर सकते हैं ऐसा। यही कहता है 21 ए कि बार हो जाएगा उस सूट पे कि आप एक डिक्री पास हुई है रिगार्डिंग रॉन्ग जुरिस्डिक्शन कह लीजिए, लैक ऑफ, यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है लैक ऑफ टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, तो मैंने यहाँ पे जो लिखा है, तो वो ग्राउंड आप नहीं बना सकते किसी भी डिक्री को सेट असाइड करने के लिए, वो बार है 21 ए में, डिफाइंड टेरिटोरियल है। इस केस के बाद टेरिटोरियल के साथ पेक्यूनरी भी ले लिया गया है, यानी कि 21 एक और 21 दो दोनों कवर हो जाएंगे। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा। बेर एक्ट एक बार दोबारा पढ़ लेना, नहीं आता है कमेंट में बता देना, मैं अलग से 21 ए पे पूरी वीडियो बना दूंगी, पर आई होप मैंने 3-4 बार बताया, आपको समझ में आया होगा। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और समझ में आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.